आप देख रहे हैं Suno Kahaani. आज की कहानी है laalach buri bala. पुराने समय की बात है। मानपुर नाम का एक राज्य था। वहाँ मान सिंह नामक राजा राज्य करते थे। राजा अपनी प्रजा के बहुत ही प्रिय थे। उसी राज्य में एक सेठ जी रहते थे। सेठ जी का नाम धनीराम था। और हो भी क्यों ना, उनके पास जमाने भर की धन दौलत थी। परेशानी सिर्फ इस बात की थी कि सेठ जी महा कंजूस थे। चाहे कोई भी जरूरत पड़ जाए पर उनके बटुए से एक भी रुपया नहीं निकलता था। सेठ जी के पास अपार धन के साथ साथ बहुत सारा सोना भी था और इस सोने को बचा के रखने के लिए, जमा करने के लिए उन्होंने कई जानवरों की मूर्तियां बनवा रखी थीं। इन मूर्तियों की खास बात ये थी कि ये सभी मूर्तियां जोड़े में बनी हुई थी। दो मोर, दो हिरण, दो चिड़िया इत्यादि। सेठ जी इन मूर्तियों को बहुत सजा संवार कर रखते थे। इससे उनकी महल की शोभा भी बढ़ी रहती थी। इन्हीं मूर्तियों में एक बैल की मूर्ति भी थी। बस दिक्कत ये थी कि उस बैल की मूर्ति का जोड़ा नहीं था, वो मूर्ति अकेली थी। अकेली इसलिए थी क्योंकि सेठ जी के पास उस बैल का जोड़ा बनवाने के लिए सोना बचा ही नहीं था। अब सेठ इसी चिंता में घुलने लगा कि मैं और सोना कहाँ से लाऊं कि मैं इस मूर्ति के लिए भी एक और बैल बनवा सकूं। सेठ जी के पास दुनिया भर की धन दौलत होते हुए भी, इतना सारा सोना होते हुए भी सेठ जी की रातों की नींद उड़ गई। वो हर समय इसी चिंता में लगे रहते कि मुझे कहाँ से थोड़ा सोना और मिल जाए और मैं एक बैल की मूर्ति और बनवा लूं। सेठ के दिन रात इसी चिंता में बीतने लगे। एक बार नगर में बहुत जोरों की बारिश हुई। बारिश इतनी मूसलाधार थी कि आसपास की नदियों में बाढ़ आ गई और पूरे राज्य में जगह-जगह पानी भरने लगा। धनी राम के घर के आसपास भी बहुत सारा पानी भर गया। वहां का पुल भी पानी में डूबने पर हो गया। हर कोई अपने घर में छुपकर बैठ गया। पर सेठ को तो पैसा कमाने की चिंता थी। सेठ ने सोचा, अगर मैं घर में बैठा रहा तो मैं पैसा कैसे कमाऊंगा। इसीलिए वो उस बारिश की और बाढ़ की परवाह किए बिना ही छतरी लेकर निकल गया। जब सेठ नदी पार करने को हुआ तो उसने वहां कई सारी लकड़ियां बहती हुई देखी। सेठ ने उन सभी लकड़ियों को एक-एक करके इकट्ठा किया और उनका एक गट्ठर सा बना लिया। सेठ को ऐसा करते हुए महल से रानी अपनी खिड़की से देख रही थी। रानी ने सोचा, ये कोई बेसहारा असहाय गरीब आदमी है जो इतनी बारिश में भी अपनी जान की परवाह किए बिना लकड़ियां इकट्ठी कर रहा है। रानी ने तुरंत महाराज को बुलाया।
महाराज के आने पर रानी ने उन्हें दिखाया कि कैसे कोई गरीब आदमी इतनी बारिश में भी अपनी जान के बारे में सोचे बिना नदी से लकड़ियाँ इकट्ठी कर रहा है। रानी ने महाराज से कहा कि आप इस आदमी की मदद करें। महाराज ने तुरंत अपने एक सैनिक को बुलाया और उससे कहा कि जाकर धनी राम को महल में ले आए। सैनिक गया और सेठ जी को बुलाकर राजा के पास ले आया। राजा ने कहा, तुम बहुत परेशान मालूम होते हो। ऐसा लगता है कि तुम्हें धन की बहुत अधिक आवश्यकता है, इसीलिए तुम जितना चाहे धन मेरे राजकोष से ले सकते हो और अपनी ज़रूरतों की पूर्ति कर सकते हो। इस पर धनी राम बोला कि नहीं नहीं, मुझे धन की आवश्यकता नहीं है महाराज। दरअसल मेरे पास एक बैल है, मुझे उस बैल का जोड़ा पूरा करना है और इसीलिए मुझे एक और बैल चाहिए। महाराज ने कहा, ठीक है, जाओ और मेरे सैनिक से एक बैल ले लो। इस पर धनी राम ने कहा कि महाराज, मेरा बैल बाकी सारे बैलों से बिल्कुल अलग है। राजा ने कहा, तुम्हारे बैल में ऐसी क्या खास बात है? धनीराम राजा को अपने घर ले गया। वहां उसने राजा को अपने जानवरों के सभी जोड़े दिखाए। राजा धनीराम की संपत्ति को देखकर दंग रह गए। उन्हें लगा, जिसे मैं गरीब समझ रहा था, जो बारिश में अपनी जान की परवाह किए बिना लकड़ियां इकट्ठी कर रहा था, उस आदमी के पास इतनी धन दौलत है। तभी राजा ने बैल को देखा तो धनीराम ने कहा कि देखिए महाराज, यही वह बैल है जिसका मुझे जोड़ा चाहिए और मेरे पास पर्याप्त सोना नहीं है कि मैं एक और बैल बना सकूं। तभी धनीराम की पत्नी एक थाल में कुछ हीरे जवाहरात सजाकर ले आई। उसने सोचा कि पहली बार राजा हमारे घर पधारे हैं, हमें उन्हें कुछ न कुछ भेंट देनी चाहिए। लेकिन धनीराम ये सोचकर परेशान हो गया कि मैं इतना कीमती और बहुमूल्य सामान राजा को कैसे दे सकता हूँ। उसने अपनी पत्नी के हाथ से थाल ले लिया, लेकिन राजा की तरफ बढ़ने से पहले ही उसके हाथ कांपने लगे, उसे पसीना आने लगा। उसे देखकर राजा समझ गए कि ये व्यक्ति धनवान तो ज़रूर है, परंतु उसका हृदय बहुत छोटा है और ये किसी को कुछ नहीं दे सकता। इसे लालच ने जकड़ रखा है। राजा वहां से चले गए। इस बात को बहुत समय बीत गया। सेठ अब भी अपने लालच में जकड़ा हुआ था और किसी भी तरह से बहुत सारा धन और कमा लेना चाहता था।
इसीलिए वो राज्य छोड़कर दूर एक दूसरे देश में चला गया। वहां जाके उसने तरह तरह की तरकीबें लगाकर खूब सारा धन कमाया। फिर वह सारा धन लेकर समुद्र के रास्ते अपने घर वापस आने लगा। लेकिन समुद्र में बहुत बड़ा तूफान आया। सेठ की नाव डूब गई और सेठ अपनी पूरी संपत्ति के साथ समुद्र में विलीन हो गया, यानी कि सेठ की मृत्यु हो गई। इसके बाद सेठ का पुनर्जन्म हुआ। इस जन्म में सेठ सांप बना, लेकिन फिर भी उसे अपने धन की परवाह अभी भी थी। वो अपने पिछले जन्म में कमाए और इकट्ठा किए हुए धन के पास जाकर उसकी रक्षा करने लगा। अब ये सांप कुंडली मारे पूरे दिन उस धन के ऊपर बैठा रहता। एक दिन सेठ के बड़े बेटे ने सांप की निर्ममता से हत्या कर दी। अपने ही बेटे के हाथों मारे जाने के कारण सेठ को बड़ा दुख हुआ। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि सेठ ने लालच के कारण अपनी जान तो गंवाई ही, लेकिन जिंदगी भर वो अपने धन का सदुपयोग भी नहीं कर सका। वो हमेशा और और धन एकत्रित करने में ही लगा रहा। लालच में उसने अपने राजा को भी नाराज कर दिया। इसी धन के लालच में वह अपने परिवार को, अपने बच्चों को छोड़कर परदेश भी चला गया और आखिर में वो इस धन का उपयोग भी नहीं कर पाया। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमारे पास जो है, जितना है, हमें उसी में संतोष करके खुशी से रहना चाहिए, क्योंकि लालच की कोई सीमा नहीं होती। लालची व्यक्ति को कुछ भी मिल जाए उसका मन कभी संतुष्ट नहीं होता और वह कभी खुश नहीं रह पाता। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।